चलो अब हमारा यहाँ तक क्या हुआ, बेसिक टॉपिक आपका ख़त्म हो गया। अब आपका क्या ख़त्म हो गया, बेसिक्स ऑफ Auditing, उसका आपका सारा ख़त्म हो गया। अब Auditing में नेक्स्ट चीज़ पढ़ते हैं, ऑडिट प्रोसेस। ऑडिट प्रोसेस और ऑडिट क्या पढ़ेंगे हम, procedures. Audit process, audit planning and audit procedure, sorry programme. इसको समझते हैं। हमने लास्ट क्वेश्चन बहुत डिटेल में किया, एग्जाम्पल लेके, एग्जाम्पल क्या लेके, पूरा जो केस हुआ था वो लेके, ऑडिट प्रोसेस, तो इसलिए उसमें थोड़ा समय लग गया और समय भी बहुत ज़्यादा नहीं लगा क्योंकि वो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस उसमें से बनता है, कई बार आता है, बहुत इंपॉर्टेंट है वो। अब देखिए ये, ये थोड़ा सा कम इंपॉर्टेंट है, ये इंपॉर्टेंट है और ये इंपॉर्टेंट है। ऑडिट प्रोसेस क्या होता है सर? प्रोसेस मोटा मोटा प्रोसेस कैसा होता है ऑडिट का? प्रोसेस या फिर स्टेप बोल लीजिए आप। जैसे आप, आ, आपको कंपनी ने बोला कि सर हमारी ऑडिट करनी है, तो आप क्या करोगे? आप, आप कहोगे ठीक है आपकी ऑडिट करनी है, तो हम क्या पूछेंगे, सर आपका क्या काम है? सर जी हमारा ये काम है। अच्छा आपके कितने समय से कर रहे हो? सर, सर इतने समय से कर रहे हो। आप, आप कंपनी हो या फर्म हो? सर हम तो कंपनी है। सर कंपनी के अलावा आप पे क्या क्या चीज़ें एप्लीकेबल हैं? मैं उस क्लाइंट की ऑडिट, मान लो मैं ऑडिटर हूँ, उस क्लाइंट की ऑडिट एक्सेप्ट करने से पहले कुछ चीज़ें करूँगा, चीज़ें उससे जानकारी लूँगा, यानी ऑडिट एक्सेप्टेंस का भी एक डॉक्यूमेंट बनता है। एक एसए होता है स्टैंडर्ड्स ऑन Auditing, एसए दो सौ दस, टू वन ज़ीरो। तो एक्सेप्ट करने से पहले कि मैं ऑडिट कर सकता हूँ या नहीं, मुझे करना चाहिए कि नहीं, ठीक है, <coughs> आई एम सॉरी, उससे, अ, एक्सेप्ट करने से पहले मुझे चीज़ें उससे पूछनी है। तो ये हो गया मेरा पहला स्टेप, यानी एक्सेप्ट करना कि मैंने एक्सेप्ट कर लिया कि हाँ मुझे लग रहा है कि मैं ये कर सकता हूँ, कंपनी लगभग लगभग ठीक ठाक है, मैं इसके बारे में जानता भी हूँ, तो, <coughs> तो मैंने इसका ऑडिट एक्सेप्ट कर लिया, पहला प्रोसेस। अब ऑडिट एक्सेप्ट कर लिया, अब मैं क्या करूँगा, अब मैं प्लान करूँगा ऑडिट को।
ठीक है कि हाँ प्लान करूँगा कि इस कंपनी के हिसाब से ऐसे ऐसे मुझे ऑडिट करना है, इस इस चीज़ का ऐसे ऐसे <coughs> I am sorry <coughs> audit करना है। सेकंड स्टेप हो गया, प्लान कर लिया। थर्ड स्टेप क्या हुआ, अब उस प्लान के हिसाब से एग्जीक्यूट कर दिया। फोर्थ एग्जीक्यूट मतलब वो, वो चीज़ कर दी, वो चीज़ चेक कर ली। फोर्थ क्या हुआ <coughs> कि अब रिपोर्ट कर दिया। लास्ट में ऑडिट रिपोर्ट बनती है ना, सब कुछ करने के बाद ऑडिटर की रिपोर्ट बनती है। अब मैंने वो रिपोर्टिंग कर दी, किसको कर दी, कंपनी को और कंपनीज एक्ट में <coughs> आर ओ सी को। लास्ट में हमने फॉलोअप कर लिया। फॉलोअप क्या होता है सर? फॉलोअप ये होता है कि <clears throat> जो चीज़ हमने चेक की थी <clears throat> यहाँ पे, जो चीज़ हमने यहाँ पे चेक की यहाँ पे, क्या वो चीज़ वापस उतनी ही है, कोई और छेड़छाड़ तो नहीं होगी। जैसे हमने एम्प्लॉयज़ से पूछा था कि भाई इस बार इस चीज़ में कितनी गलतियाँ हुई हैं, सेल्स में कितनी गलतियाँ हुई हैं, तो उसने बोला कि चार गलतियाँ हुई हैं, ठीक है। लेकिन एक बार हम दोबारा चेक करने गए तो हमने देखा कि यार यहाँ पे तो छः गलतियाँ दिखी हमें। और फॉलोअप में एक चीज़ और आ जाती है जो शायद बुक में ना हो। आपने पहले साल का ऑडिट किया, ठीक है, फर्स्ट ईयर का ऑडिट किया, ईयर वन, ईयर वन का ऑडिट किया, सारे डॉक्यूमेंट आपने बनाई रखे थे, आपको पता था कि भैया सेल्स में ना जनरली दिक्कत होती है, तो आप क्या करोगे, आपको पता होगा। तो अगली बार आप फॉलो अप करते टाइम जब ईयर टू का ऑडिट करोगे, ईयर टू का ऑडिट करोगे तो आप सेल्स में ध्यान से चेक करोगे, ठीक है। इसे ध्यान से चेक करो कि इसमें ना हर बार गलतियां होती हैं, तो <coughs> एक बार से दोबारा चेक कर लिया जाए। ये भी इसका मतलब होता है, ये आपकी बुक में नहीं दे रखा होगा। आपका फॉलोअप का क्या मतलब समझना है कि आपने जब एक बार चीज़ चेक कर ली तो एक बार दोबारा उससे पूछ लो, जब आप उसे रिव्यू करोगे एक बार खुद भी देखोगे ना कि हाँ भाई चार गलतियाँ लिखी थी, एक बार देख लेता हूँ वो वही चारों गलतियाँ हैं ना बुक्स में। तो आप सेल्स में गए तो इसने क्या करा, <coughs> या तो चार की जगह छः गलती मिल गई, ये हो सकता है चार की जगह दो ही गलती रह गई, दो इसने ठीक कर दी बंदे ने, ठीक कर दी। जब ठीक कर दी तो वो हम मानेंगे नहीं, हम उसे अलाउड ही नहीं करेंगे। ऑडिटर तो अपनी रिपोर्ट में दिखाएगा कि हाँ चार गलतियाँ की हैं इन्होंने, ठीक है। तो ये बेसिक एक ओवर मोटा मोटा प्रोसेस है, प्रोसेस अभी हमने कुछ नहीं किया। ऑडिट करने का क्या प्रोसेस है, ऑडिट सिलेक्ट कैसे होती है, फिर हाँ करते हैं हम, फिर हम प्लान करते हैं, <coughs> फिर उसको चीज़ों को एग्जीक्यूट करके चेक करते हैं और फिर रिपोर्टिंग करते हैं। ये मोटा मोटा प्रोसेस है। ये पेपर में बहुत कम आता है आपको, इस अगर ये आएगा तो इसी चीज़ों इन्हीं चीज़ों को वो करना है, एक्सप्लेन करना है। ऑडिट एक्सेप्टेंस वही हमने इनिशियल देखा कि कौन से एक्ट में है, कौन, ठीक है। जैसे मान लो यहाँ पे लिख देता हूँ मैं, आपको याद रहेगा, कंपनीज एक्ट, मान लो उस पर आरबीआई की चीज़ें भी एप्लीकेबल हैं, आरबीआई गाइडलाइन, मान लो इस पर इनकम टैक्स भी एप्लीकेबल है, इनकम टैक्स एक्ट, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हम देख के हाँ या ना भरेंगे उस कंपनी के बारे में। और हम पिछले साल का डेटा भी देखेंगे कि हाँ पिछले साल सही कि पिछले साल के ऑडिटर ने कोई गलतियाँ ज़्यादा तो नहीं निकाली हैं, कहाँ गलतियाँ हो सकती हैं। हमें लगेगा कि हाँ भाई हम कर सकते हैं इसका ऑडिट, तब हम एक्सेप्ट कर लेंगे। <coughs> एक्सेप्ट करने के बाद हम प्लान करेंगे कि क्या क्या चीज़ें <coughs> सॉरी <coughs> एक मिनट, ठीक है। अब प्लान कर लिया, प्लान के बाद इसे planning को हमने एग्जीक्यूट कर दिया, यानी सारी चीज़ें चेक कर ली प्लान के अकॉर्डिंग और उनको रिपोर्ट कर दिया। और साथ में फॉलोअप भी लेते रहे कि जो गलतियाँ हुई हैं वो सब कुछ हमने रिकॉर्ड कर ली हैं, क्या वो गलतियाँ अभी भी एग्जिस्ट कर रही हैं या नहीं। तो यही है अपना ऑडिट प्रोसेस। अब क्या आता है next, audit planning. Audit process का एक पार्ट था ना planning, तो ये वही वाला पार्ट है, ठीक है, ये वाला। अब हम इसको ढंग से पढ़ रहे हैं, ये रहा ऑडिट planning क्या होता है सर? अब देखो आप ना planning में और प्रोग्राम में कंफ्यूज हो जाओगे कई बार, अगर आपको नहीं पता, और कई बार ना आप जब रिवाइज नहीं करते हो चीज़ों को ढंग से तो बाद में कंफ्यूज हो जाते हो। देखो planning क्या होती है, planning होती है एक ओवरऑल प्लान करना। एक कंपनी में जो पचास काम हो रहे हैं उन पचासों को कि हाँ भाई मैं मोटा मोटा ये ये चीज़ें ऐसे चेक करूँगा, ये चीज़ें चेक करूँगा, सेल्स में ऐसा चेक करूँगा, वैसे चेक करूँगा, परचेज में से ये देख लूँगा, फिक्स एसेट्स में से कुछ देख लूँगा, लोन डॉक्यूमेंट देख लूँगा, <coughs> इसका काम फॉरेन सर्विसेज का, सॉरी फॉरेन में हाँ एक्सपोर्ट का काम ज़्यादा है तो मैं एक्सपोर्ट का डॉक्यूमेंट देखूँगा, ठीक है। तो ये जो ओवरऑल स्ट्रेटजी होती है ना, मोटा मोटा स्ट्रेटजी होती है, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, आपको याद रखने के लिए ध्यान रहेगा। मोटी मोटी planning. सर ये क्या लिखवा रहे हो बेटा, यही चीज़ें ना आपको याद रखने में कल को जब आप पढ़ोगे रिवाइज करोगे तो इन्हीं से आपको याद आएंगी चीज़ें। मोटी मोटी planning करना, planning या फिर आप बोल लो स्ट्रेटजी।
ठीक है, एक आप मोटे मोटे planning करते हो किसी भी चीज़ की, ठीक है, कि हमें ये ये चीज़ें ये चीज़ें सब कुछ लगभग लगभग चेक करना है, ये चीज़ें चेक करनी है, ये चीज़ें चेक करनी है, इसको ऐसे चेक करना है, इसको ऐसे चेक करना है, बस ये हो गया planning. अभी हम डिस्कस करेंगे इसको और अंदर जाके, आप टेंशन ना लो। अब आता है audit programme. Sir audit programme क्या होता है? हमने वही planning programme एक ही तो बात है। नहीं दोस्त, प्रोग्राम क्या होता है? प्रोग्राम ऑडिट planning का एक पार्ट होता है। जैसे आपने बोल दिया कि मैं यहाँ पे कि मैं सेल्स चेक करूँगा जो कि पाँच लाख से ऊपर हो, ठीक है, जो कि पाँच लाख से ऊपर हो। मैं फिक्स एसेट चेक करूँगा जो कि <coughs> सॉरी न्यू परचेज्ड हो। ये होगी क्या planning, ये होगी planning. अब सेल्स मोर देन पाँच लाख को आप कैसे कैसे चेक करोगे, एग्जैक्ट एक एक पॉइंट कैसे चेक करोगे? अब उसके लिए आता है आपका ऑडिट प्रोग्राम। कैसे चेक करोगे जी? आपने अपनी टीम को बोल दिया कि तुझे चेक कैसे करना है, ये ले प्रोग्राम पकड़। टीम होती है ना, एक सीए होता है, सीए के नीचे दो तीन सीए होते हैं, फिर उनके नीचे हाँ जो नए ज्वाइनिंग होते हैं, इंटर्न्स होते हैं, ठीक है। <coughs> तो जो टॉप का सीए है जिसके पास ये काम है, जिसके अंडर काम आता है <coughs> ऑडिट का, वो अपनी टीम को भेजेगा ऑडिट प्रोग्राम बना के। अब ऑडिट प्रोग्राम में क्या होगा, जैसे कि आप क्या करोगे, आप ना सेल्स का रजिस्टर चेक करोगे, ठीक है। आप क्या करोगे, आप बिल्स चेक करोगे। आप क्या करोगे, आप गोडाइन में क्लोजिंग स्टॉक चेक करोगे। आप क्या करोगे, आ, और क्या रह गया, आप डेटर डेटर बैलेंस से क्रॉस वेरीफाई करोगे, क्रॉस वेरीफाई। ये एग्जांपल लिख लेना, इससे याद रहेगा आपको। तो ये चीज़ आपने क्या करी, ये आपने बनाया एक प्रोग्राम।
ठीक है, <coughs> ये प्रोग्राम बनाया आपने ये चीज़ चेक करने का। तो ये क्या हो गया, ये हो गया मोटा मोटा आपने जो planning की स्ट्रैटेजी बनाई कि ये चीज़ चेक करेंगे, परचेज चेक करेंगे, फिक्स एसेट चेक करेंगे, ये मोटी मोटी planning बनाई आपने। और ये क्या किया आपने, उस हर एक पॉइंट को आपको एक एक स्टेप वाइज एक एक चीज़ कैसे कैसे करनी है, ये हो गया आपका प्रोग्राम। अब समझ में आ गया? <coughs> एक बार दोबारा सुन लो। ऑडिट प्रोसेस मतलब ओवरऑल आपका ऑडिट कैसे आप एक्सेप्ट करोगे, उसके बाद आप अपनी planning कैसे करोगे, फिर उसको एग्जीक्यूट कैसे करोगे, फिर उसको रिपोर्टिंग कैसे करोगे। एक ऑडिट, ऑडिट के planning, ऑडिट के स्टेप्स क्या होते हैं ऊपर ऊपर से। उसके बाद आओगे आप, आपने कंपनी में ऑडिट एक्सेप्ट कर लिया, अब अंदर जाके कंपनी के आप क्या क्या चीज़ें चेक करोगे, मोटा मोटा स्ट्रेटेजी बनाओगे। <clears throat> ये तो भाई जूते बेचने की कंपनी है तो स्टॉक तो चेक करना पड़ेगा ढंग से, ठीक है जी। स्टॉक चेक करना पड़ेगा, सेल्स चेक करनी पड़ेगी जी। स्टॉक, सेल्स और परचेस, ये तो मोटा मोटा जूते की कंपनी बनाने वाले को चेक करने ही करने हैं। अब क्या होता है कि ऐसे बिजनेस में हमें क्रेडिट पे भी माल लेना पड़ता है, उधारी पे माल दे, लेना ही पड़ता है, देना भी पड़ता है। हम वो वो बैलेंस भी चेक करेंगे, क्रेडिटर को डेटर का बैलेंस ढंग से चेक करेंगे। तो हमने ये वाली planning की एज पर जूते का बिजनेस कि देखो सेल्स चेक करी, क्योंकि भैया मोटा काम है तो पाँच लाख से ऊपर वाले सेल्स चेक कर लेते हैं, छोटे चेक करने का जरूरत ही नहीं है, क्योंकि <laughs> इसका काम क्या है, थोक में आ, सेल करने का, ठीक है, <coughs> यानी होल सेल में। तो इसका हम क्या करेंगे, पाँच लाख से ऊपर का ही ज़्यादातर डेटा चेक करेंगे, क्योंकि बाकी सारी एंट्री लगभग लगभग पाँच लाख से ऊपर ही है <coughs> और छोटी एंट्री चेक करने का कोई फ़ायदा है नहीं। ये होगी मोटी मोटी planning. अब इसके एक पॉइंट के अंदर हम अंदर घुस के कैसे कैसे चेक करेंगे, ये हो गया उसका प्रोग्राम। कि सेल्स रजिस्टर चेक करेंगे, बिल चेक करेंगे, गोडाउन में जाके क्लोजिंग स्टॉक चेक करेंगे, डेटर के बैलेंस चेक करेंगे, क्रेडिटर के बैलेंस चेक करेंगे, क्रॉस वेरीफाई करेंगे जो परचेज हुआ है वो डेटर से एंट्री उसकी जा रही है कि नहीं जा रही, ठीक है। तो ये हो गया आपका पूरा कॉन्सेप्ट जो हम आज, जो आज की क्लास में हमने, आज की क्लास वाला point after basics of auditing, ये तीनों चीज़ें हमें पढ़नी है, ठीक है। सारा कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया। उस कॉन्सेप्ट को समझ में रखने के लिए आपको <coughs> ये चीज़ ध्यान रखनी है। डिटेल प्रोग्राम को आप जैसे यहाँ पे आपने याद रखने के लिए किया है ना, आ, आप क्या लिखोगे आप, सॉरी डिटेल्ड ऑडिट प्रोग्राम को आप लिख दो डिटेल्ड में, डिटेल्ड डिटेल्ड, आप इसको प्लान भी बोल सकते हो, आप इसको स्ट्रेटजी भी बोल सकते हो, आप इसको प्रोग्राम तो लिखा ही हुआ है, डिटेल्ड में, मतलब एक एक चीज़, ठीक है। तो ये वाला अगर आपको ये ग्राफ जो हमने डिस्कस किया है ये आप बना लेना अपने रजिस्टर में, इसको देखते ही आपको चीज़ें समझ में आ जाएंगी, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है पूरे टॉपिक समझने के लिए। चलो अब पढ़ लेते हैं इसको, ठीक है। planning क्या होता है जी? Audit planning include establishing overall, देखो overall audit strategy, overall, overall हम क्या क्या चेक करेंगे जी? सेल्स चेक करेंगे, परचेज चेक करेंगे, फिक्स एसेट चेक करेंगे, मैंने बताया था ना, ये वो चीज़ है, <laughs> ठीक है। इसमें ये वर्ड ध्यान रखना है आपको, क्या क्या रखना है, <coughs> and developing an audit plan. एक ऑडिट प्लान बना लिया, ओवरऑल सारी चीज़ें ध्यान में रखते हुए एक हमने प्लान बना लिया जिसमें हमने देखा कि कहाँ कहाँ रिस्क हो सकता है। जैसे मैंने आपको बताया ना कि जूते का बिजनेस है तो हमें सेल ज़्यादा चेक करनी है, स्टॉक देखना है क्योंकि जूते का बिजनेस है, कोई आपका वकील वाला काम तो है नहीं <clears throat> या डॉक्टर काम तो है नहीं जहाँ पे आपको स्टॉक देखने की सॉरी <clears throat> क्लोजिंग स्टॉक वगैरह या फिर बैलेंस शीट देखने की ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। नाउ आप देखो प्लान बनाते टाइम पे consideration for commencing an audit topic, ठीक है। अब जो हम प्लान कर रहे थे ना उसमें हम कैसा कैसा <coughs> चीज़ों को चेक करेंगे, क्या क्या चीज़ ध्यान में रखते हुए हम ये सोचेंगे कि हाँ भाई हमें planning करनी कैसे है। <coughs> जैसे <coughs> I am sorry, जैसे हमने ये जाना था कि ये तो जूते बनाने की कंपनी है, उस हिसाब से हमने planning की थी। तो हम क्या क्या चीज़ें और दिमाग में रख के प्लान करेंगे कि हमें यही चीज़ चेक करनी है, हमें यही चीज़ चेक करनी है, क्या क्या चीज़ें सोच के चेक हम प्लान बनाएंगे। प्लान यानी वो ओवरऑल वाला, वो सेकंड स्टेप वाला, ठीक है। देखिए पहला पॉइंट क्या है, इनिशियल इंक्वायरी, जो मैंने स्टार्टिंग में बताया था ना आपसे कि हम कंपनी से पूछेंगे मैनेजर से कि सर ये बताओ आप क्या काम करते हो, ठीक है, आप क्या काम करते हो सर, कोई गलती तो नहीं है, आपका मेन काम कितना है, आप होलसेलर हो, आप रिटेलर हो, जूतों में आप क्या एक्सपोर्ट भी करते हो, कौन कौन सी कंट्री में एक्सपोर्ट करते हो, आप पे कौन कौन सा टैक्स एप्लीकेबल हो सकते हैं, आपने क्या आ, क्या बोलते हैं टी डी एस का रजिस्ट्रेशन करा रखा है, आपने कंपनीज में आ, आ, कोई चार्ज तो नहीं रखा, कहीं लोन वोन तो नहीं ले रखा। तो ये इनिशियल इंक्वायरी होती है, स्टार्टिंग में हम जो पूछते हैं एक्सेप्ट करने से पहले, ठीक है। दूसरा <coughs> कम्युनिकेशन विद प्रीवियस ऑडिटर। अब मान लो ऑडिट ना इस साल का हम कर रहे हैं, लेकिन पिछले साल का ऑडिट किसी और ने किया था, ठीक है, बट इस साल का ऑडिट मान लो हमारे पास आ गया, ठीक है, पिछले साल का ऑडिट हमने नहीं किया था, पिछले साल का ऑडिट किसी और ने किया था। तो होता क्या है, ऑडिट एक्सेप्ट करने से पहले <coughs> ये एक लीगल पॉइंट है, कंपनी एक्ट में लिखा हुआ है, एक्सेप्ट करने से पहले हमें, हमारी जिम्मेदारी है लीगली कि हम पिछले वाले ऑडिटर, ऑडिटर से एक लेटर लिखवाएँ कि भैया मैं इसका ऑडिट, ऑडिटर बन रहा हूँ, एक्सेप्ट कर रहा हूँ, तुम्हें कोई दिक्कत तो नहीं है, ठीक है। साथ में मैं ये भी पूछ लेता हूँ कि आपको पिछली बार में क्या दिक्कत लगी, हम पूछ भी सकते हैं उससे अगर वो बता दे तो, कोई बड़ी बात नहीं है। ऑल्दो जब पिछले साल की ऑडिट रिपोर्ट उसने बनाई होगी उसमें से तो हम चीज़ें चेक कर ही लेंगे, बट हम उनसे पूछ सकते हैं कि भैया क्या गड़बड़ी है, तो हम पिछले वाली ऑडिट रिपोर्ट से भी देख सकते हैं। उसी हिसाब से मान लो पिछले वाली ऑडिट रिपोर्ट में इसने लिख दिया, पिछले वाले ऑडिटर ने, कि जो इसके ना स्टॉक है ना, इसका स्टॉक का ना गोदाम ना में तो जो माल पड़ा है ना उससे ज़्यादा माल है, माल ये कहीं और पे भी रखता है, कुछ माल अपने घर पे भी रखता है, मान लो पिछले साल के ऑडिट रिपोर्ट में लिखा हुआ है, तो आप क्या करोगे, आप ध्यान रखोगे इस साल कि हाँ भाई मेरे को ना इसका स्टॉक ढंग से चेक करना है, जो इसके घर में पड़ा हुआ है वो भी चेक करना है, ठीक है। Sending the engagement letter to clarify the work engagement. जब हम ये, ये देखो ऑडिट एक्सेप्ट कर लेते हैं तो इसके बाद ना हमारा एक एग्रीमेंट बनता है। मैंने बताया था आपको एस ए 210 इसके तहत, ये आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं है। ये जो मैं स्टैंडर्ड्स ऑन Auditing बता रहा हूँ एस ए, ये नंबर याद रखने की ज़रूरत नहीं है, आपकी बुक में दिए हैं तब भी याद रखने की ज़रूरत नहीं है। <coughs> आप इसको याद नहीं रखेंगे, नहीं लगाएँगे, लिखेंगे पेपर में तो भी चलेगा। हमने सब कुछ चेक करने के बाद हम एक डॉक्यूमेंट बनाते हैं, ठीक है, एंगेजमेंट लेटर बोलते हैं उसको, जो कंपनी और मेरे बीच में यानी ऑडिटर के बीच में एक लेटर बनता है, एंगेजमेंट लेटर। देखो लिखा हुआ ये रहा कि हाँ जी मैं इसका ऑडिटर हूँ, फला फला कंपनी का ऑडिटर क्या है, मेरा नाम है A B C N associate, मैं इसका ऑडिट करूँगा इसके फाइनेंशियल स्टेटमेंट का, ठीक है। लास्ट पॉइंट क्या है, acquiring knowledge of client business and review. ये तो देखो ये चीज़ तो हम ऊपर ही पूछ ही लेंगे क्लाइंट के बिजनेस से, <coughs> ठीक है। और इसके लिए हम क्या चीज़ देख सकते हैं कि उसके बिजनेस में क्या-क्या चीज़ें हो सकती हैं, नॉलेज उसके बिजनेस की कैसे ले सकते हैं, बताओ, कुछ सोचा है आपने? कभी पढ़ा है? वो लॉ में पढ़ा होगा, article of association and memorandum of article, A O A and M O A. M O A और ए ओ ए में लिखा रहता है, एम ओ ए में एंड ए ओ में, ये हम पढ़ सकते हैं।
ठीक है। एम ओ और ए ओ में लिखा रहता है कंपनी क्या काम करती है, क्या काम कर सकती है आगे, इससे भी हमें चीज़ें पता चल जाती हैं। तो ये सब चीज़ें हम एक ऑडिट स्टार्ट करने से पहले ध्यान में रखते हैं, ठीक है। चलो ये था हमारा ऑडिट planning और ऑडिट प्रोसेस। तो ऑडिट planning में आपको क्या चीज़ें ध्यान रखनी है, इसका मीनिंग और इसके कि ऑडिट स्टार्ट करने से पहले क्या क्या चीज़ें ध्यान में रखनी है। अब इसी बेस पे ये सब चीज़ें जब आप जान लोगे तभी आप प्लान कर पाओगे ना। ये ऑडिट planning लिख लो यहाँ पे, कमेंसिंग एंड ऑडिट प्लान, ठीक है। चलो अब ऑडिट प्रोग्राम समझते हैं। ऑडिट प्रोग्राम वही दोबारा देख लो एक बार, फिर आप कहोगे सर भूल गया। यानी डिटेल्ड में एक एक चीज़ की जो डिटेल्ड है, ये चीज़ क्या आती है, इसे बोलते हैं हम ऑडिट प्रोग्राम की एक चीज़ के अंदर उसे कैसे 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 चेक करना है, ठीक है। आपको मीनिंग तो समझ में आ ही गया है, अब एक बार पढ़ लेते हैं, सिर्फ आपको ध्यान में क्या रखना है वो डिस्कस कर लेते हैं। देखो audit program and audit program is detailed, एक डिटेल होता है, एक रिटर्न स्टेटमेंट होती है। मतलब वो जो मेन ऑडिटर है, जो सीए है, वो अपनी टीम को ये पूरा बना के देगा कि हाँ ये चीज़ रजिस्टर चेक करियो भाई, उसके बाद स्टॉक चेक कर लियो, डेटर चेक कर लियो, ये सब चेक कर लियो, और उसके अंदर भी ऐसा ऐसा चीज़ें चेक करनी है वो भी बताएगा वो। तो एक डॉक्यूमेंट देता है। जब बड़ी बड़ी कंपनी में ऑडिट ना <clears throat> ऑडिट प्रोग्राम के थ्रू ही होता है, उनके पास से पूरी लिस्ट होती है। जो बड़ी कंपनियाँ होती हैं, जो छोटी मोटी कंपनियाँ होती हैं, उसमें तो आप चलो सीधा जाके ऑडिट कर देते हो, बता देते हो कि हाँ ये सही है ये गलत है। लेकिन जो बड़ी कंपनियों का जो प्रॉपर ऑडिट होता है, एक एक सेक्शन के अकॉर्डिंग, एक एक डॉक्यूमेंट के अकॉर्डिंग, जो मैंने आपको स्टार्टिंग से मैं बताता हुआ आ रहा हूँ, बड़ी कंपनियों में हर एक स्टेप को लिखा जाता है। तो उस समय क्या होगा, बड़ी कंपनियों में आपके पास पूरा एक डॉक्यूमेंट होगा ऑडिट प्रोग्राम का। यस, ऑडिट प्रोग्राम का पूरा डॉक्यूमेंट होता है ऑडिटर की टीम के पास, उसी डॉक्यूमेंट का देख देख के वो ऑडिट करते हैं, ठीक है। Written statement designed by auditor indicating the work to be performed by the audit assistant. जो भी असिस्टेंट लगा रखे हैं, यानी जो मेन ऑडिटर ने अपने बंदे लगा रखे हैं, अपनी टीम लगा रखी है, यहाँ पे लिख लो असिस्टेंट के साथ में टीम, ऑडिट टीम, उसको स्पेसिफाई किया होता है भाई तुझे इत-, इतने समय में specify the time limit, completion of work, और कोई इंस्ट्रक्शन देनी है कि भैया इसको और अच्छे से चेक करना, इसको ऐसा चेक करना, वैसा चेक करना, जो भी इंस्ट्रक्शंस हैं वो सब ऐसे ऐसे लिखी हुई होंगी, ठीक है। वो अपनी टीम को ऐसे लिख के भेजेगा।
आप देखते हैं ऑब्जेक्टिव क्या है ऑडिट प्रोग्राम का। अब मुझसे इतना कुछ बना के भेजने की ज़रूरत क्या है, क्यों क्यों करता है इतना कुछ? बड़ी बड़ी कंपनी में ऐसा क्यों करते हैं? क्योंकि काम ढंग से हो, एक एक चीज़ पता हो, कोई चीज़ छूट ना जाए, इसीलिए तो बना के भेजते हैं ना। पुरानी गलतियों की वजह से कोई और चीज़ छूट ना जाए। तो हम एक बार डिटेल में देख लेते हैं कि क्यों हम ऑडिट प्रोग्राम बनाते हैं सर। एक एक पॉइंट, एक एक चीज़ लिखने की क्या ज़रूरत है कि हमें ये भी चेक करना है, ये भी चेक करना है, क्यों ज़रूरत है? देखो पहला पॉइंट, एक क्लियर इंस्ट्रक्शन मिल जाती है। आपको पता होता है कि यार, टीम को पता होता है कि जाके करना क्या है। टीम मान लो नई भी है, नई मतलब नहीं नहीं नई, न्यू न्यू मेंबर भी हैं टीम में, तो उनको पता है कि सर मुझे ना ये देखो ऑडिट प्रोग्राम मेरे पास है, तो मुझे ये चीज़ चेक करनी है, ये चीज़ चेक करनी है, ये चीज़ चेक करनी है, उसे सब कुछ पता होता है। दूसरा, तो यूनिफॉर्मिटी है तो ऑफ द परफॉर्मेंस, मतलब जब भी वो ऑडिट करने जाएगा उसे पता है कि मुझे यही चीज़ कर चेक करनी है ढंग से। हर किसी को पता होगा, ये नहीं है कि टीम में चार मेंबर हैं, एक कुछ और कर रहा है, एक कुछ और कर रखा है। उनको पता है कि उनके पास ऑडिट प्रोग्राम है, <laughs> इसको ये करना है, इसको ये करना है, और जो भी चीज़ चेक करनी है इस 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 स्टेप से करनी है, ठीक है। यूनिफॉर्मिटी रहती है उससे। तीसरा, attain fair allocation of work amongst audit team. Fair allocation, अब ऑडिट टीम में हो सकता है भैया किसी के पास चार साल का एक्सपीरियंस हो, किसी के पास पाँच साल का हो, किसी के पास एक साल का भी ना हो। तो अब ऑडिट प्रोग्राम बना रहेगा तो जो ईजी चीज़ें होंगी वो किसको दी जाएंगी? जो बेचारा बिल्कुल नया है। <coughs> जो मुश्किल चीज़ें होंगी जिसमें ज़्यादा दिमाग लगना है, जो ज़्यादा बड़ी ट्रांजैक्शन है, वो किसको दी जाएंगी? ऑब्वियस सी बात है, वो जो सीनियर मेंबर होगा उसको दी जाएंगी, ठीक है। इसीलिए फेयरली एलोकेट करना कर, कर सकते हो सारा काम अगर आपके पास पूरा प्रोग्राम बना हुआ है तो। तीस चौथा, फिक्स रिस्पॉन्सिबिलिटी, वही इसी के बेस पे फेयर यानी कि जो जितना लायक है उसको उतना काम देना, फिक्स यानी उसी रिस्पॉन्सिबिलिटी को फिक्स कर देंगे कि भाई तुझे इतना काम करना है और, और तेरी जिम्मेदारी इतने की है। सेल्स की जिम्मेदारी मिस्टर ए की है, परचेज की जिम्मेदारी मिस्टर बी की है, ठीक है। अब इससे क्या होता है, आपके पास ना एक एविडेंस हो जाता है तैयार फ्यूचर के लिए। ऑडिट प्रोग्राम बना लिया, इसकी वजह से आप फ्यूचर में भी इस चीज़ से अपना काम कर सकते हो, फ्यूचरिस्टिक भी हो जाता है। तो मेन ये पहले चार पॉइंट है, आप ये चार भी याद रखोगे तो भी बहुत है आपके लिए। और चार में क्या क्या याद रखना है वो मैंने आपको मार्क करवाई दिया है। बहुत ईजी टॉपिक है, इसलिए इसको हम और थोड़ा जल्दी खींच रहे हैं। भाई फ़ायदा क्या है इससे, एडवांटेजेस क्या है, क्यों करते हैं, ऑब्जेक्टिव क्या है, ये तो हमने पढ़ लिया। अब एडवांटेजेस क्या है, क्या बेनिफिट हो जाएगा? कुछ चीज़ें तो ऑब्जेक्टिव में मिल जाएंगी आपको, ठीक है।
अगर एडवांटेजेस आ जाए और आपको एडवांटेजेस ऑफ ऑडिट प्रोग्राम याद नहीं है लेकिन आपको ये याद है ऑब्जेक्टिव, तो यहाँ पे हर जगह नहीं, ऑडिट प्रोग्राम वाले टॉपिक में आप लिख सकते हो ये वाले पॉइंट भी लिख लेना कहीं पे अपने बुक में <coughs> पढ़ते टाइम। सिर्फ इस केस में आप ये वाले पॉइंट भी लिख सकते हो। <coughs> सॉरी, हर जगह मत कर देना ये कि सर आपने तो बोला था एडवांटेजेस में ऑब्जेक्टिव भी डाल देना चल जाएगा। नहीं दोस्त, हर जगह नहीं, जहाँ मैं बोल रहा हूँ सिर्फ वहाँ। तो ऑडिट प्रोग्राम में बोला तो यहाँ चलेगा, हर जगह नहीं चलेगा, ठीक है। चलो <coughs> इसमें पॉइंट पढ़ लेते हैं। सॉरी यार, आज भी तबीयत ख़राब ही है, गला खांसी बहुत ज़्यादा हो रखी है, <coughs> प्लीज़ मैनेज करना। बट मैं ऐसा नहीं है कि आवाज़ धीरे कर रहा हूँ इसकी वजह से, आपको लाउडनेस उतनी ही मिल रही होगी, ठीक है। चलो first point, audit program helps to ensuring all the important areas. अब ये बताओ, आपके पास एक पहले से प्रोग्राम बना रहेगा तो आप ऐसा तो नहीं कोई चीज़ भूल जाओगे। बड़ी बड़ी कंपनी में पता नहीं कितनी चीज़ें यार चेक करनी पड़ती हैं, पचास पॉइंट, सौ पॉइंट, दो सौ पॉइंट, चार सौ पॉइंट। यस, ये नहीं है कि आपने दो तीन चीज़ें चेक कर ली बस। बड़ी बड़ी कंपनी में बहुत चीज़ों के अलग अलग प्रोग्राम बने होते हैं दोस्त, हर एक चीज़ के, बहुत चीज़ों के नहीं, हर एक चीज़ के प्रॉपर प्रोग्राम बने होते हैं कि यही चीज़ आपको ऐसे चेक करनी है, ठीक है। तो आप उससे क्या होता है, कोई चीज़ छूटे छूटेगी नहीं, ठीक है। ऑल इंपॉर्टेंट एरिया आपको पता रहेंगे। अब जैसे हमने इसमें पढ़ा था, देखो रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स करना, देखो यहाँ पे देखो वही पॉइंट है, इससे ऑडिट प्रोग्राम रहेगा तो आप एलोकेशन ऑफ वर्क यानी टीम में वर्क किस किस को देना है वो कर सकते हो। इसीलिए मैं बोल रहा था कि यहाँ पे आप अगर लिख दोगे ना तो चल जाएगा आपका ऑडिट प्रोग्राम के। तीसरा, इट एनहांस अकाउंटेबिलिटी, देखो अकाउंटेबिलिटी वहाँ भी था, यहाँ पे भी है, फीचर्स ऑब्जेक्टिव में भी था और इसमें भी है, ठीक है। ये देखो accountability. Fourth point, audit program also reduces scope of misunderstanding. सीधी सी बात है, अगर आपको सबको पता ही है, सबको सबका काम पता है, तो मिसअंडरस्टैंडिंग होने के चांसेस कम हो जाएंगे। It helps auditor in checking status of audit work. Audit work को चेक करने का स्टेटस मिलता रहेगा। आपके पास ऑडिट प्रोग्राम बना हुआ है तो आप जब कोई चीज़ चेक कर लोगे, टिक मार दोगे ना यहाँ पे इतना काम हो गया, आपका सीनियर क्या कहेगा, फ़ोन करेगा, एक दो महीने से ऑडिट चल रहा है, फ़ोन करेगा कि हाँ भाई आ, कितना रह गया, कहाँ तक हो गया, सर यहाँ तक हो गया। तो वो खुद देख लेगा ऑडिट, उसके पास भी प्रोग्राम पड़ा होगा, वो देख लेगा अच्छा इतने इन्होंने इतना काम कर दिया, अभी इतना बाकी है, ठीक है। Last point, audit program enables auditor to keep the records useful information specifically specially for future audit and reference. भाई अगर ऑडिट प्रोग्राम बना रहेगा, उसमें कोई दिक्कतें आएंगी, कुछ भी होगा, तो आगे के लिए भी तो काम आएगा ना, बस इतना ही है।
Useful for future audit, ठीक है। नेक्स्ट सर, इसकी डिसएडवांटेजेस भी होती हैं, ये तो अच्छी चीज़ है ऑडिट प्रोग्राम तो बहुत, इसकी डिसएडवांटेजेस कैसे हो सकती हैं सर? तो दोस्तों हो सकती हैं, बिल्कुल हो सकती हैं। कैसे? रिजिडिटी। सर रिजिडिटी क्या होता है? रिजिडिटी मतलब एकदम उसी चीज़ पे स्टक हो जाना। आपने हिंदी में कहा सुनोगे, धाक के पाक हो जाना, ठीक है। जो चीज़ जैसा बोला वैसे करते रहो। जैसे आपके घरों में क्या बोलती है मम्मी कि जो बोला तूने उतना ही काम किया, अपने दिमाग से कुछ नहीं कर सकता, ठीक है। मम्मी ने बोला कि बेटा जाके साबुन लिया, और आप हर बार जाते हो साबुन के साथ मम्मी ना सर्फ भी मंगाती है, लेकिन इस बार क्या करा, आप गए, आप सिर्फ साबुन लेके आ गए। क्यों? क्योंकि मम्मी ने अभी क्या बोला था, बेटा साबुन लिया खाली। तो जब आप साबुन लेके आओगे तो मम्मी डांटेगी नहीं, तू हर बार जाता है साबुन के साथ सर्फ भी लाता है, इस बार ला नहीं सकता था, अपना दिमाग नहीं चला सकता था। तो इससे क्या होता है, ऑडिट प्रोग्राम पूरा बना हुआ है। अब लोग जो टीम क्या करते हैं, जो ऑडिट ऑडिट करने वाली टीम भेजते हैं, वो सारे लोग क्या करते हैं, जो प्रोग्राम बना है ना वही चेक कर लेते हैं। अगर उनको दिख रहा है उनकी आंखों से कि यस ये चीज़ भी तो है, इसे भी तो चेक कर सकते हैं, यहाँ पे मुझे कुछ गड़बड़ी लग रही है, साथ में ना एक छोटा सा ऑफिस बना रखा है मेरे क्लाइंट ने, उसमें ना मुझे कुछ डाउट लग रहा है, कुछ गड़बड़ वाला काम होता है, तो वो कहेगा कि यार मैं क्या करूँ, मेरे ऑडिट प्रोग्राम में तो लिखा ही नहीं है चेक करना। ये दिक्कत होती है, रिजिड हो जाता है बंदा एकदम। Second, reduces the initiative of efficient staff. क्या मतलब है सर इसका? मान लो उस टीम में, मान लो दस मेंबर की टीम है, दस लोगों की टीम है, जिसमें सीए भी हैं, उनकी टीम भी है, इंटर्न्स भी हैं। अब उस टीम में कुछ लोग इतने इंटेलिजेंट हैं जो कि ढूंढ सकते हैं गलतियां, ठीक है, उनको पता है, उनको नॉलेज है कि यहाँ पे क्या चीज़ गलत हो सकती है, वो ढूंढना तो चाहते हैं, लेकिन प्रोग्राम ऐसा बना हुआ है कि वो कहते हैं छोड़ो यार, आ, क्या इनिशिएटिव लें, ढूंढेंगे तो मेरा सीनियर डांटेगा कि क्यों इधर उधर तू ध्यान दे रहा है, तो सीधा यही वाला काम कर, ठीक है। यानी जो कर सकता है, इनिशिएटिव ले सकता है, कौन सा बंदा? एफिशिएंट, नॉलेज वाला बंदा, जिसके पास नॉलेज है उस टीम के मेंबर, <laughs> वो नहीं ले पाता इसकी वजह से, वो स्टेप नहीं ले पाता, आगे ढंग से चेक नहीं कर पाता। तीसरा क्या, ऑडिट वर्क बिकम्स मैकेनिकल। अब इससे क्या हो गया, आपके पास वह डेटा है, पूरा प्रोग्राम पड़ा है, दस चीज़ें लिखी हुई हैं, दस चीज़ें मशीन की तरह, मशीन की तरह बन जाओ, हाँ ये चेक करना है, ये चेक करना है, ये चेक करना है, ये चेक करना है, चेक किया, मुंह उठा के आ गए। इससे ये दिक्कत हो जाती है, टीम ना अपना दिमाग एक्स्ट्रा नहीं लगाती कि सर इसमें ना कुछ मुझे गड़बड़ लग रही है, एक एम्प्लॉय ने लोन ले लिया है, हमने तो सर लोन ढंग से चेक ही नहीं किया, हमने तो खाली जो लोन कंपनियों को दी, कंपनी ने कंप, बाकी कंपनियों को दिया उनको चेक किया है, कंपनी ने अपने एम्प्लॉय को ही लोन दे दिया, हमने वो तो चेक ही नहीं किया। क्यों? क्योंकि हमारे ऑडिट प्रोग्राम में लिखा नहीं था। तो हम एक मैकेनिक बन गए, एक मशीन बन गए, मशीन की तरह काम कर रहे हैं, जो लिखा हुआ वो करके चुपचाप आ गए। ठीक है, तो ये प्रोसेस कई बार हमारी टीम को एक मैकेनिकल वे में छोड़ देता है, मशीन बना के छोड़ देता है। चौथा, ओवरलुकिंग न्यू एरियाज। कुछ नए एरिया, अब मान लो आप किसी भी कंपनी का दो साल तीन साल से ऑडिट कर रहे हो, दो तीन साल से वो कंपनी छोटी थी, इस साल उस कंपनी ने अपनी दो फैक्ट्री और खोल दी, ठीक है, आपको लगा कि उसने कुछ नया तो खोला है, आपने दो में से एक ही नई फैक्ट्री चेक करी, एक फिर भी छोड़ दिया। आप अब कंपनी जूता बना रही थी, जूता के साथ साथ ना आ, वो चप्पलें बनाना स्टार्ट कर दिया उसने। अब इस बार इस साल क्या होगा, तो मुझे चप्पलों वाला डिपार्टमेंट भी तो चेक करना पड़ेगा ना, चप्पलों में हो सकता कुछ और चीज़ हो, चलो चप्पलों छोड़ो, जूते तो बना ही रहा था वो, जूते बनाते बनाते उसने क्या किया, उसने ना आ, आ, वो बन गया एल आई सी एजेंट बन गया, उसने अपना नया काम भी स्टार्ट कर दिया। अब नए साल, इस साल में हमें नई चीज़ भी तो चेक करनी है, लेकिन हमारा ऑडिट प्रोग्राम तो पहले के हिसाब से बना हुआ है, तो नए एरिया पे कैसे ध्यान दिया जाए। कई बार यहाँ पे भी चीज़ फंस जाती है। अगेन यहाँ पे आपको पहले तीन पॉइंट अच्छे से याद रख लें, वो भी आपका मोर देन सफिशिएंट है। और इसमें सिर्फ आप हेडिंग याद रखोगे, हेडिंग से आपको पूरा कंटेंट याद हो जाएगा।